बालेश्वर में जो दर्दनाग दुर्गटना हुई उसके तुरंत बाद सभी ने मिलके रेलवे ने बालेश्वर के सोरो के बदरग के साथियों ने बंदों ने चिला प्रसाशन ने सब ने मिलके तुरंत रेस्क्यू का काम चलू किया था रेस्क्यू के साथ साथ रेस्टोरेशन का काम कम्प्लीट होते होते हैं रेस्टोरेशन का काम भी साथ चलने लगा और अभी जिस तरह से देजी से काम चल रहा है दो लाइन करीब करीब जो मेंन लाइन है उसमें पट्री का काम कम्प्लीट हो गया है उपर बिजली के तार का और बाकी सब चीजों का काम चल रहा है, साथ ही साथ आज बालेश्वर में है, बालेश्वर डिस्टिक्ट हॉस्पिटल में हो, सोरो के मेडिकल में हो, वद्रग के मेडिकल में हो, और कटक के मेडिकल में, सब जगे पेशेंट्स के साथ भी जिस तरह से उनकी अच्छी चिकित कि सुविधा हो रही है वो भी देख के आए और सब जगे प्रयास ये चल रहा है कि देश बर में जहां से भी पैसेंजर आये थे जो इस दुरगटना में रहे अनफॉर्चुनेटली उन सब के परिवार जनों के साथ संपर्क करने का भी रेलवे के जरिये से राज्य सरकारों क साथ मिलके पूरी तरह से उसका प्रयास भी चल रहा है जिस जिस सिच्वेशन में ये दुरगटना हुई है जिस सिच्वेशन में दुरगटना हुई है और जो परिस्तितिया है उन सब को ध्यान में रखते हुए जो कुछ हब तक का एड्मिनिस्ट्रेटिव इंफॉमेशन मिली है उस सब को ध्यान में रखते हुए आगे की इंक्वाइरी के लिए आगे के इंवेस्टिगेशन के लिए इस केस को इस कुरे मामले को CPI के पास देने का रेलवे बोर्ड की तरफ से रेकमेंडेशन किया जा रहा है बालेशवर में जो दरदनाग दुरगटना हुई उ अभी ने मिलके रेलवे ने बालेशवर के सोरो के बद्रक के साथियों ने बंदों ने चिला प्रसाशन ने सब मिलके तुरंत रेस्क्यू का काम चलू किया था रेस्क्यू के साथ साथ रेस्टोरेशन का काम कम्प्लीट रेस्क्यू कम्प्लीट होते होते हैं रेस्टोरेशन का काम भी साथ चलने लगा और अभी जिस तरह से तीजी से काम चल रहा है दो लाइन करीब करीब जो मेंन लाइन है उसमें पट्री का काम कम्प्लीट हो गया ह उपर बिजली के तार का और बाकी सब चीजों का काम चल रहा है साथ ही साथ आज बालेशवर में है बालेशवर डिस्टिक्ट हास्पिटल में हो सोरो के मेडिकल में हो बदरग के मेडिकल में हो और कटक के मेडिकल में सब जगे पेशेंट्स के साथ भी जिस तरह से उनकी अच्छी चिकित्सा की सुविदा हो रही है वो भी देख के आए और सब जगे प्रयास ये चल रहा है कि देश बर में जहां से भी पैसेंजर आये थे जो इस दुर्गटना में रहे अनफॉर्चुनेटली उन सब के परिव जिस सिचुएशन में ये दुर्गटना हुई है और जो परिस्थितियां है उन सब को ज्यान में रखते हुए झो कुछ अप-तक का अड्मिनिस्ट्रेटिव इनफॉरमेशन मिली है उस सब को ज्यान में रखते हुए आ आगे की इंक्वाइरी के लिए आगे के इन्वेस्ट के लिए इस केस को इस कुरे मामले को CPI के पास देने का रेलवे बोर्ड की तरफ से रेकमेंडेशन किया जा रहा है